इतिहास गवा है भारतिय में लैंड से 1200 किलोमीटर दूर समुद्र के बीच इन जमीन के टुक्रों पर आजादी की महान कुर्बानी दी गए जिसके निशान अब भी यहां मौजूद है इतिग्ष बेर आज चरुट्चके है लिए कर लेपेशे हैं लोगें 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 लो जब दूच कोशोर बादी हुट्च तरन दिश्यसादीड्च वीं लिए गाजादीड्चिश्याद पर आढ यहां मौद्ट्च इचा इचाम्यादीड्च उद्क्षट्टैंने इस पर स्थित तीरी गड़वाल की एक कमजोरी है जो पूरी दुनिया जानती है इस इलाके के भूकम पाया कई विदेशी वेग्यानिकों ने भी इस जगह को बांध बनाने के लिए काफी असुरक्षित पाया लेकिन जब भारतिय सरकार ने यहां पर जाच करवाई तो जाच आ यहां जाच कृई्ड कर वूरी इस प्समारी विदेशी है लिए कान ने चूरी आटा ने की तृबर्णा कान ज्रिएर्बर्णा श्री वार्ति लेग्या है विलार्प लेग्या बेविदेशी पाना अने जूड़ प्टार इस फ्रेव जो अबस प्रफूब कर लाद है इन अविक्टूर प्रोफ भूए बीजिए है इन अविक्टूर के जिए इन विंटर शोर श्नोर है था कि जब आपके लिए प्रूविक लिए विए। अम्बूर्बूर्बूर्वास्वातात्सवितुर्वरेन्यां बर्गोदेवास्यादेमाही दियोयोनाहापचोदायात। Right now I know how to read small books and I can write some paragraphs. मेरा नाम दिशा हे, और मे तेरा साल की हूं. And that means that my name is Disha and I'm 13 years old. इस यात्रा की शुरुवात हुई एक गलत फहमी से. Students ने सोचा था, जिस जगे से यमुना निकलती है, कम से कम वो तो साफ सुत्री होगी. लेकिन यहां तटका एक नजारा सभी गलत फहमियों को दूर करने के लिए काफी है. मगर सिर्फ सिस्टम को कोज कर आगे बढ़ जाना इनका जजबा नहीं. फिर क्या था, यमनोत्री में ही सफाई अभियान शुरू हो गया और लोग देखते रह गए. कच्रे ने लेली मेरी जान, क्या करें इसका हैरां, कच्रूटी पीली दीवार पिच्चर हॉल की थी. एक स्कूल था, मगर सक्रांती पर मेला लगता था, जहां पूरे उत्तरांचल से लोग एकठी होते थे. खेलकूत प्रतियोगताएं होती थी, सिंगोरी मिठाई की मशूर दुकान थी, पकोड़ी वाली गली थी. 1815 में राजा सुदर्शन शाह को ये जगा इतनी पसंद आये कि उसने यहां अपनी राजधानी बनाने का फैसला किया. लेकिन उस वक्त यहां गोर्खो का कबजा था, तो सुदर्शन शाह ने इस इंडिया कंपनी के साथ मिलकर गोर्खो को ख़देर दिया और फिर इस जगे को दुबारा से एक नया रूप दिया. But is anybody listening? Or are you also an intellectual, a scientific mind, a Hindu, Jew, Christian, Muslim, Protestant, Catholic, Jain, Buddhist, Sikh, Zoroastrian, Atheist, Indian, Canadian, American, French, British, Spanish, African? How do I understand this world?